टॉस जीता था पहले ठाकर रॉक्स ने और गेंदबाजी करने का फैसला किया है। दोनों प्रारंभिक बल्लेबाज आ चुके हैं जलाराम कृपा की ओर से शिव अग्रवाल और सुनील। टॉस उछाला था यहाँ पर जगदीश आहिर ने और सिक्का उछला था ठाकर रॉक्स प्रतीक इलेवन के पक्ष में। पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया है। दोनों सलामी बल्लेबाज, सलामी जोड़ी है तैयार और गेंदबाजी के ऊपर Subhash right arm over the wicket. Inside out खेला है गेंदबाज के सर के ऊपर से, नीचे खिलाड़ी है शिव आहिर, लेकिन गेंद जाएगी सीधे सीमा रेखा के बाहर। स्टैंड एंड डिलीवर सिक्सर के साथ आगाज किया है बल्लेबाज शिव अग्रवाल ने। स्लो गेंदबाजी कट करने के बाद गेंद चली गई सीधे शॉर्ट थर्ड मैन के ऊपर। अच्छी क्रिकेट प्रेजेंस ऑफ माइंड के साथ वहां पर क्रिकेट खेली जा रही है शिव अग्रवाल की ओर से। पहली गेंद के ऊपर सिक्सर लगाने के बाद सामने वाले छोर के ऊपर जा चुके सिंगल लेने के बाद। अब बात की जाए यहाँ पर फील्डिंग की तो खूबसूरत फील्डिंग की सजावट की गई है रईस कादरी की ओर से। इस तरीके से काफ़ी अच्छी फील्डिंग वहां पर मानी जाएगी। Legend cricketer Dharmesh Patel Bakshi left hand बल्लेबाज के लिए डीप कवर बाउंड्री लाइन के ऊपर, वाइड is long ऑन के ऊपर नईम फील्डिंग कर रहे हैं, एक्स्ट्रा कवर के ऊपर शिव आहिर फील्डिंग कर रहे हैं। पटकी हुई गेंद जरूर थी इस बार। गुडलेस स्पॉट के ऊपर टप्पा खाने के बाद गेंद ने फैसला कर लिया था केयूर आहिर के हाथों में जाने का। अच्छी विकेट कीपिंग वहां पर, कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं, डॉट गेंद। गली के ऊपर एक खिलाड़ी को शामिल किया गया है। पॉइंट के ऊपर लेफ्ट हैंड बल्लेबाज के लिए प्रणव आहिर फील्डिंग कर रहे हैं। गली के स्थान के ऊपर धर्मेश, शॉर्ट थर्ड मैन के ऊपर युवराज सोलंकी। इस बार गेंद चली गई सीधे सुपर कवर की ओर, सिंगल के साथ स्ट्राइक को रोटेट किया वहां पर सुनील ने। अब स्ट्राइक के ऊपर बल्लेबाज शिव अग्रवाल। सुभाष वापस बॉलिंग लाइन के ऊपर कमेंट्री बॉक्स एंड की ओर से। इस बार इनसाइड आउट खेलना चाहते थे कमलेश और कैच ड्रॉप। काफी बड़ा विकेट होता है ये, सही तरीके से पोजीशन नहीं बना पाए एक्स्ट्रा कवर के ऊपर।
अब किस तरीके से बल्लेबाजी होगी आने वाले ओवरों में ये पता चलेगा। फ़िलहाल एक मौका मिल चुका है यहाँ पर। जिस प्रकार से पहले मुकाबले में तीन कैच छूटे थे और तीन मौके दिए गए थे रईस कादरी को तो 44 रन बनाए थे। अब यहाँ पर एक मौका मिल चुका है शिव अग्रवाल को। अब किस प्रकार की बल्लेबाजी करेंगे ये आने वाला समय बताएगा। फ़िलहाल लेफ़्ट हैंड बल्लेबाज सुनील स्ट्राइक के ऊपर। इस बार खूबसूरत स्ट्रोक सामने की तरफ़ लॉन्ग ऑन के ऊपर से stand and deliver use and high maximum out of park. के बाद 15 पंद्रह रन बने स्कोर कार्ड के ऊपर। सलामी बल्लेबाज बल्लेबाजी करते हुए जलाराम कृपा की ओर से, जलाराम कृपा जिसके फ्रेंचाइजी ओनर है जी पटेल डग आउट में उपस्थित। और ठाकर रॉक्स प्रतीक इलेवन जिसके फ्रेंचाइजी ओनर है कीर्तिबाई आहिर। फ़िलहाल पारी का ये दूसरा ओवर और अपने गोटे का पहला ओवर लेकर दूर वाले छोर से धर्मपुर एक्सप्रेस रईस कादरी गेंदबाजी के ऊपर। तो इस बीच दूर वाले छोर से रईस कादरी अपने कोटे का पहला ओवर लेकर टीम की ओर से दूसरा ओवर लेकर स्ट्राइक के ऊपर बल्लेबाज Shiv Agrawat right arm over the wicket. इस बार हवा में गेंद और थोड़ी सी आगे गेंद ज़रूर गिरी थी वहाँ पर। पूरी तरीके से पोजीशन नहीं बना पाए। कमलेश का पीछा नहीं छोड़ रही है बीच मैदान में गेंद। जहाँ जाते हैं वहाँ पर आ जाती है। थोड़ी देर वहाँ पर हवा में लहराई थी गेंद, उसके बाद राहत की सांस ज़रूर ली होगी शिव अग्रवाल ने। फ़िलहाल एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुँचा है सोलह रन स्कोर कार्ड के ऊपर। बल्लेबाज के लिए इस बीच अब थोड़ी सी फील्डिंग की सजावट की जा रही है। Deep mid wicket boundary line के ऊपर एक खिलाड़ी को शामिल किया गया है, Pranav Ahir deep mid wicket boundary line के ऊपर।
Wide is long on boundary line के ऊपर नईम फील्डिंग कर रहे हैं। रईस कादरी बॉलिंग लाइन के ऊपर दूर वाले छोर से। वाइड यॉर्कर काफ़ी पेस के साथ, काफ़ी पेस का इस्तेमाल किया जा रहा है इस बार गेंदबाज की ओर से। पारी का ये दूसरा ओवर चलता हुआ पावर प्ले अभी भी जारी, नौ खिलाड़ी सर्कल के अंदर, दो खिलाड़ी सर्कल के बाहर, डीप मिड विकेट और लॉन्ग ऑन। दूर वाले छोर से वापस तैयार रईस बॉलिंग लाइन के ऊपर। इस बार बल्ले का अंदरूनी हिस्सा लिया था वहाँ पर, विकेट कीपर का सहारा चाहिए था गेंदबाज को। असंतोष ज़रूर है वहाँ पर। जिस प्रकार से अब यहाँ पर दो मौके शिव अग्रवाल के लिए और एक मौका सुनील के लिए। रईस कादरी बॉलिंग लाइन के ऊपर। आगे निकलकर इस बार स्ट्रोक को खेला। खिलाड़ी है नीचे केजिंग पोजीशन के ऊपर धर्मेश बख्शी इस बार बख्शेंगे नहीं। देखिए सेलिब्रेशन बहुत ही बेहतरीन और पहला विकेट यहाँ पर गिरता हुआ जलाराम कृपा को लगने वाला ये पहला झटका और मिलने वाली पहली सफलता गेंदबाज रईस कादरी के नाम। नए बल्लेबाज के रूप में जयदीप बारसोल जेडी को शामिल किया गया है। सुनील के आउट हो जाने के बाद लेफ़्ट हैंड बल्लेबाज एक अच्छे बल्लेबाज की अगर अगर बात की जाए, यहाँ पर आहिर समाज से बिलोंग करते हैं जयदीप बारसोल। कोसमाड़ा क्रिकेट ग्राउंड के ऊपर 21 गेंदों के ऊपर 51 इक्यावन रनों की पारी खेली गई थी बल्लेबाज जयदीप बारसोल की ओर से। आहिर समाज का जब टूर्नामेंट खेला गया था तो उन्होंने प्रस्थान किया आज विकेट के ऊपर। अब किस प्रकार की बल्लेबाजी करेंगे ये आने वाला समय बताएगा। फ़िलहाल रईस कादरी बॉलिंग लाइन के ऊपर।
फुल टॉस गेंद ज़रूर थी इस बार। बल्ले का अंदरूनी हिस्सा लिया वन बाउंस के बाद गेंद पहुँची सीधे केयूर आहिर के दस्तानों में। कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं। इस बीच 16 रन स्कोर कार्ड के ऊपर काफ़ी नफीदोली गेंदबाजी का प्रदर्शन देखने को मिल रहा है बीच मैदान में। अभी तक एक रन खर्च किया और एक सफलता। इस बार अपने ही बॉलर थ्रू में अच्छी फील्डिंग यहाँ पर। तो इस बीच एक रन दिया और एक विकेट। सफल ओवर समाप्त होता हुआ और पावर प्ले भी समाप्त होता हुआ। दो ओवर की समाप्ति के बाद जलाराम कृपा का स्कोर जा पहुँचा है सोलह रन एक विकेट के नुकसान के ऊपर। पावर प्ले यहाँ पर समाप्त होता हुआ फील्डिंग डिस्ट्रिक्शन अब खुल जाएगा। अब जिस प्रकार से यहाँ पर फील्डिंग की सजावट की जा रही है बीच मैदान में धर्मेश पटेल बख्शी की ओर से आप देख सकते हैं लॉन्ग ऑफ़ बाउंड्री लाइन के ऊपर एक खिलाड़ी को शामिल किया गया है सुभाष बॉलिंग लाइन के ऊपर। पॉइंट के ऊपर इस बार कट स्ट्रोक खेला बल्लेबाज ने, गेंद को फील किया जाए, डायरेक्ट हिट ज़रूर है वहाँ पर। कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं, अच्छी फील्डिंग वहाँ पर गली के ऊपर। लप्पी भाई आहिर, आपका हार्दिक स्वागत है। फ़िलहाल कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं, डॉट गेंद। Square leg deep mid wicket long on और लॉन्ग ऑफ़ बल्लेबाज के लिए बाउंड्री लाइन के ऊपर। स्ट्राइक के ऊपर शिव अग्रवाल। रिवर्सिव स्ट्रोक खेलना चाहते थे इस बार हल्की सी अपील, उसका ज़्यादा विश्वास कम नकार दिया है। ये राहिर की ओर से लाजवाब अपील की गई थी वहाँ पर, लेकिन क्वालिफाइड अंपायर को शामिल किया गया है। इस बीच मेन स्ट्राइक अंपायर के ऊपर है लियो जॉन सर और Paresh Patel sir. Subhash bowling line के ऊपर right arm over the wicket. Cut stroke खेला इस बार फिर से फील्डर मौजूद वहाँ पर, गेंद को फील्ड किया जाए और थ्रो दिया जाए, तब तक कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं। डॉट गेंद मैदान के ऊपर पारी का ये तीसरा ओवर चलता हुआ। स्कोर अभी भी रुका हुआ जलाराम कृपा इलेवन का सोलह रन।
कुछ सलाह मशवरा ज़रूर कर रहे हैं वहाँ पर जयदीप बारसोल और शिव अग्रवाल। कुछ चर्चा विचारणा चलती हुई। पहले ओवर में पंद्रह रन आए थे, उसके बाद दूसरा ओवर किया रईस कादरी ने, एक विकेट और एक ही रन खर्च किया। अब तीसरा ओवर। इस बार सामने की तरफ़ stand and deliver long off के ऊपर से use and high maximum out of park छह रन के लिए। स्कोर आगे बढ़ता हुआ जलाराम कृपा का 22 22 रन स्कोर कार्ड के ऊपर। पारी का ये तीसरा ओवर चलता हुआ रोड एंड की ओर से सुभाष पटेल। इस बार रिवर्सिव स्ट्रोक खेला है, खूबसूरत stroke backward point boundary line के ऊपर से गेंद चली गई सीमा रेखा के बाहर, दो गेंदों के ऊपर दो सिक्सर। और स्कोर इस बीच आगे बढ़ता हुआ जा पहुँचा है 28 रन एक विकेट के नुकसान के ऊपर। मुस्कुराहट लेकर गुजरते हुए हिनल गरासिया जिस प्रकार से कल क्वालिफाई किया है। डाउन द ग्राउंड इस बार स्ट्रोक को खेला बल्लेबाज ने, सिंगल के साथ स्ट्राइक को रोटेट किया। तो इस बीच ओवर की समाप्ति। तीन ओवर की समाप्ति के बाद उनतीस रन एक विकेट के नुकसान के ऊपर। तीन ओवर की समाप्ति के बाद एक विकेट के नुकसान के ऊपर 29 रन जलाराम कृपा और ठाकर रॉक्स प्रतीक इलेवन के बीच में चलने वाला ये मुकाबला। दीपल पटेल कमेंट्री बॉक्स का संपर्क करेंगे। तीन ओवर की समाप्ति के बाद उनतीस रन। नए गेंदबाज को इस्तेमाल किया जा रहा है पहले चार ओवर में। पहला ओवर किया गया था सुभाष ने, उसके बाद दूसरा ओवर किया रईस कादरी, यानी कि अब गेंदबाजी के ऊपर नईम अपने कोटे का ये पहला ओवर लेकर टीम की ओर से चौथा ओवर लेकर स्ट्राइक के ऊपर है बल्लेबाज शिव अग्रवाल। कट स्ट्रोक खेला बल्लेबाज ने, कमलेश वहाँ पर है, गेंद को फील किया जाए, हल्की सी अपील, उसका ज़्यादा विश्वास कम, इस बार आउट, रन आउट के रूप में यह विकेट मिला है। जयदीप बारसोल रन आउट होकर पवेलियन की ओर जाते हुए जलाराम कृपा को लगने वाला ये झटका। काफ़ी बड़ा विकेट जयदीप बारसोल अभी अभी रन आउट होकर पवेलियन की ओर गए, उनका स्थान लेने के लिए नए बल्लेबाज के रूप में हार्दिक को शामिल किया गया है जलाराम कृपा की ओर से। फ़िलहाल स्कोर कार्ड के ऊपर उनतीस रन, दो विकेट के नुकसान के ऊपर, गेंदबाजी के ऊपर नईम। लेफ़्ट हैंड बल्लेबाज के लिए deep mid wicket, square leg, wide is long on boundary line के ऊपर रईस कादरी फील्डिंग कर रहे हैं। लॉन्ग ऑफ़ बाउंड्री लाइन के ऊपर धर्मेश पटेल बक्सी, हटिया सर्कल के बाहर डीप कवर बाउंड्री लाइन के ऊपर सुभाष पटेल, शॉर्ट थर्ड मैन के ऊपर कमलेश। जड़ वाली गेंद थी इस बार, हल्की सी मिसफील्डिंग ज़रूर है अपने ही बॉलर थ्रू में। सिंगल के साथ स्ट्राइक को रोटेट किया, इसी एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुँचा है तीस रन। दो विकेट के नुकसान के ऊपर पारी का ये चौथा ओवर चलता हुआ। कप्तान की ज़िम्मेदारी इस भी सौंपी गई है शिव के ऊपर। फ्रेंचाइजी ओनर जिग्नेश भाई पटेल की ओर से। फ़िलहाल नहीं, बॉलिंग लाइन के ऊपर दूर वाले छोर से स्ट्राइक के ऊपर बल्लेबाज शिव। फुल टॉस गेंद इस बार लॉन्ग ऑन के ऊपर से use and high maximum out of park, गेंद चली गई सीधे सीमा रेखा के बाहर छह रन के लिए।
फ़ायदा उठा रहे हैं शिव अग्रवाल। कमलेश नायक की ओर से एक्स्ट्रा कवर के ऊपर कैच ड्रॉप किया था और मौका ज़रूर मिला था वहाँ पर। तो उसका भरपूर फ़ायदा उठाते हुए बीच मैदान के ऊपर शिव अग्रवाल। फ़िलहाल टीम का स्कोर इस बीच जा पहुँचा है 36 रन। पारी का ये चौथा ओवर चलता हुआ और दो विकेट के नुकसान के ऊपर 12 गेंदों के ऊपर 28 रन बनाकर बल्लेबाजी करते हुए। इस बार एक और स्टैंड एंड डिलीवर, गेंद चली गई सीधे सीमा रेखा के बाहर। Wide is long on boundary line के ऊपर, huge and high maximum out of park. Sir के साथ 42 बयालीस रन, पारी का ये चौथा ओवर चलता हुआ। गेंदबाजी के ऊपर नईम अपने कोटे का पहला ओवर लेकर गेंदबाजी करते हुए। डाउन द ग्राउंड इस बार कट स्ट्रोक खेला है बल्लेबाज ने, गेंद जाएगी सीधे सीमा रेखा की और प्रणव आहिर फील्डर ज़रूर थे डीप कवर बाउंड्री लाइन के ऊपर, लेकिन कोई मौका नहीं, आउटफील्ड काफ़ी ज़्यादा तेज। 46 रन, छियालीस रन स्कोर कार्ड के ऊपर। पारी का ये चौथा ओवर चलता हुआ। अब पहले ही ओवर में काफ़ी महँगे साबित हो रहे इस बार नईम, जिस प्रकार से बल्लेबाजी हो रही है बीच मैदान में शिव अग्रवाल की ओर से। सामने की तरफ़ ड्राइव किया, वहाँ पर लॉन्ग ऑफ़ बाउंड्री लाइन के ऊपर गेंद को फील किया जाए शिवाहिर की ओर से और थ्रो दिया जाए, तब तक इस बीच स्ट्रेटेजिक टाइम आउट का ये वक्त हो चुका है। चार ओवर की समाप्ति के बाद जलाराम कृपा का स्कोर जा पहुँचा है 47 रन। कमेंट्री बॉक्स में भी बदलाव होगा। मेरे साथ यहाँ पर मेरे सहयोगी और साथी कमेंटर सरफराज सर, आइए आपकी जुबानी सुनेंगे।
નહીં મળે.
कमेंटेटर राकेश शेख। चौबीस गेंदों का खेल खत्म हुआ, फ़िलहाल रन संख्या सैतालीस, फोर्टी सेवन, गुजराती में सुड़तालीस रन। फ़िलहाल रावलपिंडी एक्सप्रेस धर्मपुर के रईस कादरी गेंदबाजी के ऊपर पहला ओवर सटीक टप्पे के ऊपर किया था, सिर्फ़ एक रन देकर एक सफलता निकाली थी। उनकी गेंदबाजी में दो कैचेस भी ड्रॉप किए गए थे। तो ये क्या थोड़ा सा तालमेल बनाने पड़ेगा फील्डर के साथ, आई कोऑर्डिनेशन। गेंद के ऊपर निगाह, ये बड़ा विकेट है शिव अग्रवाल का। हल्के हाथों से टैप किया, गली के स्थान के ऊपर रन की चेष्टा। जब तक अकरी खेल उसके स्कोरर कमलेश गेंद को फील करते तब तक एक run. 48 run, left and right hand combination है। फ़िलहाल लेफ़्ट हैंड बैट्समैन स्ट्राइक के ऊपर हार्दिक पटेल। पहले गेंद के ऊपर सिंगल निकाला है रईस की गेंदबाजी में। यहाँ से वापसी करनी है कि उनको पता है इन दोनों में से किसी को भेजना पड़ेगा डगआउट, तब जाकर मौका मिल सकता है।
वाइड यॉर्कर गेंद को उड़ाने का प्रयास था, सीधा फील्डर खड़ा किया था और एक सफलता, विकेट नंबर और एक गिरता हुआ खूबसूरत कैच लिया गया बाउंड्री लाइन के ऊपर धर्मेश पटेल की ओर से। विकेट नंबर और एक और रईस के खाते में दूसरी सफलता। रईस ने ऐसे कप्तानी दी गई थी ऑनर कीर्तिभाई आहिर की ओर से और वो अपनी कप्तानी को एंजॉय करते हुए अपनी ताकत के साथ, अपने बलबूते के ऊपर, अपनी गेंदबाजी के काबिलियत के साथ बल्लेबाजी में पिछली मैच में तैयलीस रन गेंदबाजी अच्छी, फिलहाल पहले बल्ले फील्डिंग है। तो अब फिलहाल देखा जाए तो रईस कादरी की बात की जाए तो आते ही पहली गेंद के ऊपर सफलता और 16 गेंदों में 40 के ऊपर खेल रहे शिव अग्रवाल, सात रन के ऊपर रईस कादरी की गेंदबाजी में कैच ड्रॉप किया था, ये भी ध्यान रखना जरूरी। सटीक यॉर्कर, ये रन मिल गया। सटीक यॉर्कर वाली गेंद थी, ये सटीक टप्पे के ऊपर गेंदबाजी की रही है। जानते हैं ऐसे कप्तान मुझे कुछ करना पड़ेगा। वो कहते हैं ना सेनापति धराशायी हो गया तो सैनिक क्या करेंगे। यहाँ पर मजबूत स्थिति में सेनापति, सैनिक को सहयोग देना पड़ेगा यहाँ से अगर ये मोर्चा जीतना है तो। फिलहाल उनचास रन, ओवर नंबर पांचवा। ठाकर रॉक्स के कोई भी गेंदबाज हैट्रिक लेता है तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के कल्पेश माली की ओर से एक हजार रुपये के नाम। अच्छी गेंद, अच्छी गेंद, बहुत अच्छी गेंद। केयूर ने एक मर्तबा गेंद हाथ में उछाली, ऐसा लगा कि कैच, फिर अपने आप को रोका कि नहीं बल्ले पे नहीं लगी थी, एक नजदीकी मामला जरूर था। दबाव डालने का प्रयास, क्या खूबसूरत स्पेल। कल जो वारिस ने स्पेल फेंका था, सात रन देकर तीन सफलता निकाली थी, पांच सफलता, तो वही प्रयास है। उनचास रन फिलहाल रुका हुआ, ओवर नंबर पांचवा, तीन विकेटें गिरी है। वाइड इस लाइन, ये कैच क्या करे, चार चार तीन तीन कैच अगर इसे गेंदबाज के सामने आप छोड़ोगे तो दिक्कत में आएगा। इनको दूसरा मौका मिला है, ये दूसरा मौका मिला है शिव अग्रवाल को। सात रन के ऊपर पहला मौका और चालीस के ऊपर दूसरा।
किस्मत के घोड़े के ऊपर सवार होकर आए हैं। वो कहते हैं ना कि किस्मत अच्छा हो तो कागज़ की कश्ती से दरिया पार होता है, वरना हमने टाइटैनिक जैसे जहाज़ को पानी में डूबते देखा है। देखिए, हैदराबादी लक्ष्मण, वीवीएस लक्ष्मण और द्रविड़ की स्टाइल में गेंद को डिफेंस किया। तीन रन, दो सफलता, दो या तीन कैचेस उनकी गेंदबाजी में ड्रॉप किए गए। तो एक लाजवाब स्पेल खत्म हुआ कप्तान का, लाजवाब ओवर। पाँच ओवर की समाप्ति के बाद फ़िलहाल रन संख्या रुकी हुई उनचास run 49 loss of three wicket. DJ. YouTube live के ऊपर आपको इस टूर्नामेंट को घर बैठे पंखे के नीचे एसी चालू करके अगर सोफे में बैठकर बड़ी स्क्रीन के ऊपर मैच देखना है ना तो आपको One7 Sports Gujarat की चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, बेल अंक दबाना पड़ेगा। और उसके फाउंडर की बात कीजिए तो KARTIK पटेल, मैन फ्रॉम तेदला, आपके धर्मपुर के चाहिए थे, जो धरमपुर साइड में चाहिए थे, कमेंटेटर राज चौहान सर हैं, उनके गाँव से बिलोंग करते हैं, तो आपको उनका नंबर मिल जाएगा। आपको अगर कांटेक्ट करना है तो। एक अच्छा कैप्चरिंग, अच्छा ऑपरेटिंग और ग्राउंड के ऊपर मौजूद है फिलहाल। अगर आपको नंबर चाहिए तो उनके पास आकर ले सकते हैं। एक अच्छी यूट्यूब चैनल, कैमरा कैप्चरिंग बहुत ही अच्छा दीपेश है और सिद्धार्थ जो कि ऑपरेटर है। हैट्रिक विकेट के ऊपर एक हज़ार रुपया है मालिक साहब की ओर से, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से बिलोंग करते हैं। ये फील्डिंग टीम के लिए जैसे ही बात की विकेट निकाल कर दिया है। You miss I will definitely furniture destroy, नजर हटी दुर्घटना घटी। विकेट नंबर चौथा डीजे।
छठा चलता हुआ। उनचास में से चालीस निकाल दीजिए, नौ बचेंगे। तो ये चालीस रन है एक बल्लेबाज के, अग्रवाल के, जिनका सात रनों के ऊपर कैच ड्रॉप किया था, उसके बाद चालीस के ऊपर दूसरा कैच छोड़ा गया। ये कारवा उनका कहाँ तक लेकर जाते हैं टीम के स्कोर को, उसके ऊपर बहुत निर्भर करेगा। सीधा सामने जड़ दिया फील्डर है, होम डिलीवरी पार्सल अमेजन वाला। दो गेंदों में दो सफलता। हैट्रिक के ऊपर माली साहेब जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से बिलोंग करते हैं, उनकी ओर से ठक्कर रॉक्स के कोई भी गेंदबाज हैट्रिक लेंगे तो एक हज़ार रुपये के नाम है। और ये दो मर्तबा ये कारनामा ये गेंदबाज कर चुका है। ये शायद इस मैदान के ऊपर शायद तीसरा कारनामा हो सकता है और टूर्नामेंट में तीन मर्तबा ये कारनामा हो चुका है। भावेश वाटोड़ा पवार के नाम से पहचाने जाते हैं, शहजाद कादरी, पार्थ मोदी जो अभी इस टीम में खेल रहे हैं, बैटिंग टीम में, और ये चौथा हो सकता है। फ़िलहाल नए बल्लेबाज के रूप में मनोज डीजे। विकेट सीली मिड विकेट सीधी कवर क्या कुछ देखने को मिलेगा? हैट्रिक के ऊपर है? नहीं, रन बचाने का प्रयास है। हाँ हैट्रिक मायने नहीं रखेगी। जानते हैं यहाँ से रन कम बनने चाहिए, दौड़ गेंदे फेंकनी है, कोई नजदीकी फील्डर नहीं कैचिंग पोजीशन के लिए। शिव अग्रवाल नॉन स्ट्राइक के ऊपर खड़े हैं। उंगली खड़ी की हैट्रिक, हैट्रिक, तीन गेंदों में तीन सफलता। अंपायर ने उंगली खड़ी की है। चौथा गेंदबाज हैट्रिक लेने वाला। माली साहब 500 की दो कड़ती इधर जमा करवाइए। हाँ, आपने अनाउंस किया था हैट्रिक के ऊपर एक हजार रुपया। रमेश बख्शी, धर्मेश बख्शी।
फ़िलहाल हैट्रिक विकेट ले चुके हैं। करिश्माई चौथा विकेट मिल जाएगा तो टूर्नामेंट के ऐसे गेंदबाज रहेंगे चार गेंदों में चार विकेट लेने वाले। फील्डर कैच, चार गेंदे चार सफलता, लाजवाब स्पेल। अपने ऑनर की तरफ़ इशारा किया है कि मैं अभी ज़िंदा हूँ। क्या कैच लिया। ये नॉन स्ट्राइक के ऊपर दोनों पैरों की कैची बनाकर अग्रवाल खड़े हैं गहरी सोच में कि कैसे रन बनाए जाए, क्योंकि सामने की ओर से विकेटें की विकेटें हरोड़ लगाती है, वन बाय वन विकेटें निकलती जा रही है। चार गेंदे चार सफलता। What a bowling performance, what a fielding, what a catch. वो कहते हैं ना कि जमीर ज़िंदा रख, कबीर ज़िंदा रख, हौसले के तरकस में वो तीर ज़िंदा रख, हार जा चाहे ज़िंदगी में सब कुछ, मगर फिर से जीतने की वो उम्मीद ज़िंदा रख। एक उम्मीद अभी भी ज़िंदा है जो नॉन स्ट्राइक एंड के ऊपर खड़ी है, અગ્રવાલ. જો હા, નહીતર છેલ્લી ઓવરમાં એક પ્લેયર સર્કલમાં આવી જશે. એસ્ટ્રિક વોર્નિંગ ઓલરેડી આજે બે ટીમને પેનલ્ટી મળી ગઈ છે અને તમને પણ મળેલી છે અને સામે જે બેટિંગ કરી છે એ ટીમને પણ મળી જ છે, એટલે થોડું ધ્યાન આપજો જેથી કરીને તમને નુકસાન નહીં થાય. फिलहाल 49 मेडन ओवर, चार विकेट हो सकते हैं। ये आखिरी गेंद टूर्नामेंट का, ये एक रोचक ओवर हो जाएगा। चार गेंदे चार सफलता निकाल चुके हैं। अगर ये दौड़ बल गई या विकेट मिला, दोनों में करिश्मा।
ये वाइट का रन दे चुके हैं। वैसे ऑफिशियली पाँच गेंदों में पाँच विकेटें मानी जाती है। एक रन आ गया है। Welcome fifty cheer of the fifty पचास रन पूरे होते हुए जलाराम कृपा के। हल्की सी तालियाँ बजी है, जो उत्साह मिलना चाहिए पचास के ऊपर वो देखने को नहीं मिला। चार गेंदे, चार विकेटें।
किधर डिफेंस समझा रहा है।
हाँ शिव बता रहे हैं कि डिफेंस करके गेंद को रोकिए, ज़रूरत नहीं लंबे शॉट की, दो लगातार वाइट खराब गेंदबाजी, चार विकेट के साथ। पवन यादव ओम स्ट्राइकर्स के ऑनर, स्वागत है सर आपका।
स्ट्राइक
ड्रीमलैंड होटल के ऑनर, स्वागत है सर आपका।
साउंड बंद कर दो कुछ नहीं बनने दो।
छठे ओवर की आखिरी गेंद 51 ये कैच कीपर, पाँच विकेटें हो सकती थी, कीपर की गलती केवल आहिर नाकू से अपने परफॉर्मेंस से विकेट के पीछे। क्या ओवर गया, क्या ओवर घटा है। हाँ, ठक्कर रॉक्स के लिए ये एक बहुत निर्णायक ओवर।
एक मिनट हाँ हैंगवाई जल्दी
51 रन। दक्षेश जहाँ कहीं हो कमेटी बकर संपर्क करेंगे। आपका मित्र, आपका फ्रेंड जिगरी आकिब शेख आपका इंतज़ार कर रहे हैं, जल्द से जल्द पहुंचेंगे।
बैट।
जान आई और शिव अग्रवाल को स्ट्राइक मिली है। बारह गेंदे, ये बारह गेंदे वो कैसे खेलते हैं उसके ऊपर निर्भर करेगा।
मैच पूरा चलेगा।
हाँ, ये चलेगा कि नहीं चलेगा इनके ऊपर है। ये मन बना लिया था पहले से रिवर्स का, फिर भी एरर ऑफ़ मार्जिन का वाइट है। यस, ये बहुत बाहर फेंका था। एक्स्ट्रा के साथ 52 नौ बॉल नौ बॉल। हमें तो अपनों ने लूटा, गेरों में कहा दम था, मेरा पैर वहाँ पर गिरा जहाँ चूना कम था। ये दिक्कत वाली बात हो गई है। ये फ्री हिट सोने पे सुहागा। बल्ला भी चलाने का मौका वहाँ पर मिला जहाँ पर 40 रन बना चुके हैं और सामने फ्री हिट मिली है रईस कादरी। एक और मौका, ऑलरेडी दो मौके मिले थे, सात के ऊपर 40 के ऊपर दूसरा था और ये 40 के ऊपर तीसरा मौका। ये नौ बॉल थी, फ्री हिट, बड़ा हिट लगाने का मौका। क्रिक हीरोज के स्कोरर छह रन ऐड कर लीजिए, क्योंकि ये स्लॉग स्वीप कौन कहता है, डीजे वाले को बताना पड़ेगा। भावेश पवार ही स्वीप नहीं खेलता हमारे मैदान के ऊपर, या शिव अग्रवाल भी स्वीप खेलता है। सात घड़ी बात। रिवर्स बल्ले के बीचों बीच कड़क बेधड़क छह run. Welcome fifty, cheer up the fifty. लाजवाब बल्लेबाजी, खूबसूरत बल्लेबाजी। तीन तीन मौके मिले लेकिन वो मौके का भरपूर फायदा उठाया। आप गलती करोगे तो आपको सर्फ एक्सेल टाइड और निरमा के साथ धोया जाएगा। ये एक आक्रामक तीखे तेवर में बल्लेबाजी कर रहे हैं, खूबसूरत बल्लेबाजी की जा रही है। कुल मिलाकर 22 गेंदों में बावन रन, 13 रन 8 बल्लेबाज और एक्स्ट्रा के रूप में बने और इनके रन कुल मिलाकर 52। लाजवाब पारी।
क्योंकि ऑन साइड के क्षेत्र में फील्डर बाउंड लाइन के ऊपर पेट्रोलिंग कर रहे तो रिवर्स का प्रयास 59 रन ऋतुराज ने बनाए थे। वो टूर्नामेंट का इंडिविजुअल एक पारी का हाईएस्ट स्कोर है। उनसठ रन।
शिव अकेले का ज़ोर लगा।
शिव 52 के ऊपर खेल रहे हैं। Shiv Agarwal. Wide इस लाइन इनसाइड आउट शॉट खेलने का प्रयास था। डीप कवर के ऊपर रईस कादरी वहाँ पर मौजूद पेट्रोलिंग करते हुए उनको भेजने का प्रयास ज़रूर था। इस मरतबा नाकामयाब रहे। पैंसठ रन ओवर नंबर ये सातवां चलता हुआ आठ गेंदे बाकी है। अंपायर की निगाह घड़ी के ऊपर ज़रूर चल रही है। फुलटॉस गेंद सामने फील्डर है, कैच की मांग लेकिन ऊपर से जाएगी। स्टैंड एंड डिलीवर सामने जड़ा छह रन के लिए अपने व्यक्तिगत स्कोर 58 के ऊपर पहुँचे और टीम का स्कोर जा पहुँचा है 71 इकहत्तर रन। वन इकहत्तर रन। डीपल भाई जहाँ कहीं हो कमेटी बाका संपर्क करेंगे। मनीष भाई पटियार आपका इंतज़ार कर रहे हैं। हाँ सिंगल निकालने का प्रयास था, मिल गया मिल गया।
सेवेंटी टू
सेवेंटी टू बहत्तर रन। इनमें से 59 रन इनके खाते में है। टूर्नामेंट का दूसरा हाफ़ सेंचुरी टाइम की वजह से पेनल्टी आखिरी ओवर के लिए सर्कल के अंदर आ जाएगा। ये पहली मैच में भी उनको मिली थी, ये दूसरी मैच में लगातार दो पेनल्टी। इसके ऊपर ध्यान देना पड़ेगा, तवज्जो करनी पड़ेगी कप्तान को। जब विकेट मिलता है तुरंत फील्डिंग के ऊपर जाना होता है, चौका छक्का लगता है, सब अगर गेंदबाज के पास जाओगे ना वक्त जाएगा। तो ये सोच बदलनी पड़ेगी, ओवर के बीच में जल्दी से फील्डिंग सजानी पड़ेगी। फिलहाल आप चार ही बाहर कर सकते हैं, सिर्फ चार फील्डर बाउंड लाइन के ऊपर खड़ा कर सकते हैं, एक फील्डर सर्कल के अंदर आएगा एक्स्ट्रा। ये पेनल्टी है टाइम लिमिट की वजह से, कुछ वक्त दिया जाता है टाइम, उसके ऊपर आपको सात ओवर खत्म करना है। उस टाइम के ऊपर आपने सात ओवर खत्म नहीं किए तो आठवीं ओवर के लिए एक फील्डर सर्कल के अंदर जो पांच होते हैं, चार होते हैं, उसमें एक समावेश करके पांच कर दिया जाता है सर्कल के अंदर।
यानी कि बाउंड लाइन के ऊपर सिर्फ़ चार रहेंगे अब। गेंदबाजी के ऊपर आखिरी छह गेंद लेकर।
धर्मेश पटेल।
पिछले ओवर में दो वाइट के रन दिए थे और चार सफलता निकाली थी। पहला रन तेज़ी से लिया, दूसरी की मांग है, क्या विकेट सेक्रीफाइस करेंगे? नहीं। Single. Individual highest score. Tournament का एक पारी का सबसे ज़्यादा रन 60 ऋतुराज को उन्होंने पार किया है। सिक्सटी साइट रन उनके बल्ले से। था दूसरे के ऊपर रन आउट हुए हैं। है सेवेंटी के ऊपर कुछ सेवेंटी थ्री रन आउट के रूप में।
सेवेंटी थ्री।
सिंगल रोकने का प्रयास था, डॉट बॉल निकालने का प्रयास है, क्योंकि जितना हो सके नॉन स्ट्राइक के ऊपर अग्रवाल, शिव अग्रवाल को रखने का प्रयास है। वाइट एक्स्ट्रा के साथ फ़िलहाल रन संख्या जा पहुँची है सेवेंटी फोर, छिहत्तर रन।
आला पैदा करीस गांडो है कहीं कहीं થાય નહીં।
नाइन विकेट, नौ विकेटें गिर चुकी है। शिव आधी पिच के ऊपर आकर नाखुश है। ये प्रेशर में नौ विकेटें गिरी है, कुछ गेंदें अभी भी बाकी है और शिव नॉन स्ट्राइक के ऊपर जजूम रहे हैं, उछल कूद कर रहे हैं कि मुझे स्ट्राइक दीजिए। क्रिस आहिर, ये तो उड़ेंगे क्या? आखिरी जोड़ी मैदान में आपका इंतजार हो रहा है, जल्द से जल्द आप अपनी जगह ले लीजिए। आखिरी जोड़ी मैदान के ऊपर कप्तान रईस जानते हैं जितनी दौड़ निकालें। क्रिस आहिर फिलहाल स्ट्राइक के ऊपर
ठाकर रॉक से सब समर्थन।
और बहुत ज्यादा समर्थन मिलता हुआ ठाकर रॉक के खेमे में। आहिस्ता आहिस्ता जलाराम कुरकुआ खेमे में भी दर्शकों की तादाद आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती हुई। बस सौ एक रुपया दक्षेश की ओर से छक्के के ऊपर,
अमर तरफ से भी, अमर की ओर से भी।
अमर की ओर से भी दो सौ। ये चौका, ये चौका, ये चौका, ये देखिए, ये उत्साह देखिए क्रिस का। शिव काफी खुश है, शिव काफी खुश है, जानते हैं रन चाहिए कहां से भी आए। हाँ खुश है, कुछ रन बनाए टीम के लिए, नजदीक फील्डर खड़े किए थे। अब कम से कम कप्तान को फील्ड फैलानी पड़ेगी। सिंगल रोकने के लिए सोच रहे थे, ये तो जागते ही चौका जड़ दिया। सेवन एट नाइन, अठहत्तर के ऊपर नौ विकेटें, तीन गेंदे बाकी है, दो गेंदे अभी भी बाकी है, दो गेंदे बाकी है, विकेट एक ही है, विकेट नहीं है, ये दिक्कत होगी।
सिंगल के साथ सेवेंटी नाइन। क्रिस की ओर से अच्छी बल्लेबाजी, पाँच रन बहुमूल्य जोड़े।
तीन गेंद।
ये पाँच रन आपको आखिर में पता चलेंगे, आप चेस करेंगे तब पाँच रन की वैल्यू कितनी है, याद रखिएगा। आपको काम लगेगा ये पाँच रन, ये चौका नज़दीक फील्डिंग वाला। एक एक रन की वैल्यू आखिर में जब चेस करते हैं, आखिरी गेंद के ऊपर आठ रन चाहिए, छक्का लगता है और एक रन से टीम हारती है, तब एक रन की वैल्यू पता चलती है कितनी। दो अंक एक रन से आप खोते हैं तब। फ़िलहाल मैच जारी है। बड़ा शॉट है, क्या बाहर जाएगा? और छक्के के साथ मैच को खत्म किया। टीम का स्कोर जा पहुँचा है 85 पचासी, जिनमें छियासठ रन नॉट आउट लाजवाब पारी स्टैंडिंग ओवेशन मिलेगा। टूर्नामेंट का एक पारी का individual highest score 66 not out 28 गेंदों का सामना किया। लाजवाब पारी के लिए एक मौका जो दिया गया था सात रन के ऊपर, उसके बाद 40 के ऊपर दो मौके मिले, उसका भरपूर फ़ायदा उठाया और टीम को एक सम्मानजनक स्कोर तक लेकर गए। 85 बने हैं, जीतने के लिए 86 रनों का लक्ष्य दिया है।
कमेटी के लिए स्वागत है कमेंट्री बॉक्स में साथी और सहयोगी कमेंटेटर है अकीब शेख।
शुक्रिया सरफराज सर। दोनों प्रारंभिक बल्लेबाज जा चुके हैं विकेट के ऊपर। धीरे धीरे मनीष भाई पडियार भी आ चुके हैं कमेंट्री बॉक्स में, उनका भी स्वागत है। फिलहाल रईस कादरी और नईम शेख दोनों प्रारंभिक बल्लेबाज के रूप में गेंदबाजी के ऊपर दूर वाले छोर से जयदीप बारसोल जेडी के हाथ में गेंद थमाई है कप्तान ने। और फील्डिंग की बात की जाए इस बीच रईस कादरी के लिए डीप मिड विकेट और wide is long on boundary line के ऊपर। रईस कादरी के लिए कुछ इस प्रकार फील्डिंग की सजावट की है। पारी के ये प्रारंभिक ओवर यानी कि सर्कल पावर प्ले नौ खिलाड़ी सर्कल के अंदर डीप मिड विकेट के ऊपर हार्दिक को शामिल किया गया है। बल्लेबाज के लिए wide is long on boundary line के ऊपर Parth Modi, extra cover mid off Chris Ahir गली के ऊपर पॉइंट के ऊपर सागर मोदी, एक्स्ट्रा कवर के ऊपर सज्जाद पठान। पहले ओवर की पहली गेंद आगे निकलकर कदमों का इस्तेमाल जरूर किया था वहां पर, सीधे बल्ले से स्ट्रोक को खेला रईस कादरी ने, रन लेने की कोई गुंजाइश नहीं, डॉट गेंद। पहले बल्लेबाजी करते हुए जलाराम कृपा ने 85 रन बनाए, उसके जवाब में यहां से 86 रनों का पीछा करना है ठाकर रॉक्स प्रतीक इलेवन को। स्ट्राइक के ऊपर रईस कादरी, फुल टॉस गेंद जरूर थी इस बार एलबीडब्ल्यू के रूप में यह पहला wicket. Pitching in the line, hitting in the stump, middle stump के ऊपर पाए गए बल्लेबाज गोल्डन डक का शिकार हुए इस बीच रईस कादरी। पहली सफलता इस बीच मिलती हुई गेंदबाज जयदीप बारसोल को।
जयदीप बारसोल के नाम गोल्डन डक का शिकार हुए रईस कादरी और अब नए बल्लेबाज के रूप में के यू राहिर को शामिल किया जा रहा है ठाकर रॉक्स प्रतीक इलेवन की ओर से। जिस प्रकार से चेयरअप हो रहा है ग्राउंड के ऊपर फ़िलहाल जयदीप बारसोल दूर वाले छोर से। लॉग ऑन के ऊपर से इस बार उठाकर स्ट्रोक खेला है बल्लेबाज ने और अच्छा कैच पार्थ मोदी की ओर से। विकेट का सिलसिला बीच मैदान के ऊपर। दो गेंदों के ऊपर दो सफलता। गोल्डन डक का शिकार हुए इस बीच के राहिर। ऑन हैट्रिक जयदीप बारसोल अब हैट्रिक के ऊपर। तो इस बीच Jaydeep Barsol on hattrick. Golden गेंद हाथ में लेकर दूर वाले छोर से right arm over the wicket गेंदबाजी करेंगे सुभाष को। कट खेलने का प्रयास इस बार बल्ले का अंदरूनी हिस्सा ज़रूर लिया था वहाँ पर। विकेट कीपर का सहारा चाहिए था। वन बाउंस के बाद गेंद पहुँची सीधे सुनील के दस्तानों में। कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं। डॉट गेंद, बिंदी गेंद काउंट की जाएगी। खाता खोलना अभी भी बाकी दो विकेट के नुकसान के ऊपर। ठाकर रॉक्स प्रतीक इलेवन। वापस बॉलिंग लाइन के ऊपर जयदीप बारसोल दूर वाले छोर से। कट करने का ज़रूर प्रयास किया गया था। वहाँ पर कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं। सटीक टप्पा और सटीक लेंथ और लाइन के साथ गेंदबाजी की जा रही है जयदीप बारसोल की ओर से पारी के ये प्रारंभिक ओवर में। पारी का ये प्रारंभिक ओवर चलता हुआ नौ खिलाड़ी अभी भी सर्कल के अंदर, दो खिलाड़ी सर्कल के बाहर, deep mid wicket, long on boundary line के ऊपर बल्लेबाज के लिए।
सीधे बल्ले से इस बार हल्का सा ड्राइव किया, वहाँ पर गेंद को फील किया जाए। थर्टी यार्ड सर्कल के अंदर शिव अग्रवाल की ओर से और थ्रो दिया जाए, तब तक यहाँ से खाता खोला है अब ठाकर रॉक्स प्रतीक इलेवन ने। एक ओवर की समाप्ति के बाद टीम का स्कोर है एक रन, दो विकेट के नुकसान के ऊपर। सफल ओवर समाप्त होता हुआ। दो बड़ी सफलता है जयदीप बारसोल के खाते में। अपने कोटे का पहला टीम की ओर से दूसरा ओवर लेकर। इस बार ऊँचा लगाया, नीचे खिलाड़ी है हार्दिक और अच्छा catch wide is long boundary line के ऊपर लगने वाला ये तीसरा झटका ठाकर रॉक्स प्रतीक इलेवन को और मिलने वाली पहली गेंद के ऊपर पहली सफलता गेंदबाज सज्जाद पठान के नाम। का सॉन्ग चल रहा है वन साइड हीरो जलाराम कृपा की ओर से शिव अग्रवाल तो बन चुके हैं, लेकिन यहाँ पर ठाकर रॉक्स को के लिए अब किसी को बनना पड़ेगा। जिस प्रकार से अब नए बल्लेबाज को शामिल किया जा रहा है प्रेम, नए बल्लेबाज के रूप में प्रेम पटेल।
नाम तो सुना ही है।
थर्टी यार्ड सर्कल के अंदर नौ खिलाड़ी, दो खिलाड़ी सर्कल के बाहर, लॉन्ग ऑन और deep mid wicket. Full toss गेंद ज़रूर थी राउंड ग्राउंड स्ट्रोक को खेला बल्लेबाज ने deep mid wicket boundary line के ऊपर पार्थ मोदी एक अच्छे फील्डर माने जाते हैं। गेंद को फील किया जाए और थ्रो दिया जाए तब तक एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुँचा है दो रन। पारी का ये दूसरा ओवर चलता हुआ ठाकर रॉक्स और ठाकर रॉक्स प्रतीक इलेवन और जलाराम कृपा के बीच में चलने वाला ये मुकाबला। 86 रनों का पीछा करना है। अब एक फील्डर को तैनात किया गया है हार्दिक थर्टी आठ सर्कल के अंदर मिड ऑन के ऊपर, लॉन्ग ऑफ़ बाउंड्री लाइन के ऊपर बल्लेबाज के लिए।
शॉर्ट गेंद ज़रूर थी इस बार गेंदबाज के सर के ऊपर से तीर से बल्ले से सीधा स्ट्रोक। स्टैंड एंड डिलीवर सामने नईम के बल्ले से लगने वाला ये पहला सिक्सर। अब वापस बॉलिंग लाइन के ऊपर सज्जाद पठान। थोड़ी सी हाना ज़रूर हुई थी, उसके बाद एक रन मुकम्मल किया दोनों बल्लेबाजों ने। इसी एक रनों के साथ ठाकर रॉक्स प्रतीक इलेवन का स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुँचा है नौ run. One seven spot Gujarat,
उनके ओनर।
जिसके ओनर KARTIK PATEL भी यहाँ पर उपस्थित है, कैमरामैन के साथ उपस्थित सज्जाद पठान बॉलिंग लाइन के ऊपर। शॉर्ट गेंद ज़रूर थी इस बार, बल्ले का ऊपरी हिस्सा नीचे खिलाड़ी है और आउट। विकेट का पतन होता हुआ इस बीच पूरी तरीके से बल्ले पर सजा नहीं पाए बल्लेबाज प्रेम। विकेट का सिलसिला इस बीच चलता हुआ बीच मैदान के ऊपर ठाकर रॉक्स प्रतीक इलेवन के लिए। एक मोमेंट को कैप्चर किया जा रहा है। बहुत सारे दर्शक यहाँ पर उपस्थित है ग्राउंड में, कई तादाद में प्रेक्षक उपस्थित। मैं कमेंटर अकीब शेख और मेरे साथी और सहयोगी कमेंटर सरफराज माकड़ा सर की ओर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है। एक हर एक मोमेंट को कैप्चर करते हुए कैमरामैन दीपेश, इसका पूरा श्रेय जाएगा ओनर KARTIK PATEL की ओर। नए बल्लेबाज धर्मेश पटेल बख्शी, गेंदबाजी में दिन जरूर रहा था, अब बल्लेबाजी किस प्रकार की करेंगे यह आने वाला वक्त बताएगा। फिलहाल नफीतुली गेंदबाजी सज्जाद पठान की ओर से बीच मैदान के ऊपर जलाराम कृपा के लिए। पावर प्ले की आखिरी गेंद शेष बल्लेबाज के लिए। Right arm over the wicket, commentary box end की ओर से फुल टॉस गेंद जरूर थी इस बार, हवा में गेंद एक्स्ट्रा कवर के ऊपर थोड़ी सी राहत की सांस जरूर ली होगी। वन बाउंस के बाद गेंद को फील किया जाए जयदीप बारसोल की ओर से एक्स्ट्रा कवर के ऊपर। इस बीच ओवर की समाप्ति, दो ओवर की समाप्ति के बाद ठाकर रॉक्स प्रतीक इलेवन का स्कोर जा पहुँचा है दस रन चार विकेट के नुकसान के ऊपर।
गेंदबाजी के ऊपर इस बीच ध्रुव याग्निक को शामिल किया गया है। अपने कोटे का पहला ओवर लेकर टीम की ओर से तीसरा ओवर लेकर जलाराम कृपा इलेवन की ओर से स्ट्राइक के ऊपर बल्लेबाज धर्मेश बख्शी और नॉन स्ट्राइक एंड के ऊपर नईम। 86 रनों का पीछा करना है ठाकर रॉक्स प्रतीक इलेवन को। थोड़ी सी फील्डिंग की सजावट की जा रही है बल्लेबाज के लिए। Deep mid wicket, square leg, wide is long on, long off, deep cover boundary line के ऊपर शिव अग्रवाल। इस बीच फुल टॉस गेंद जरूर थी, गेंदबाज के सर के ऊपर से स्ट्रोक को खेला। वाइड इज लॉन्ग ऑन के ऊपर सज्जाद पठान गेंद को फील करे, तब तक एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ डबल अंकों में जा पहुँचा है ग्यारह रन। चार विकेट के नुकसान के ऊपर पारी का ये तीसरा ओवर चलता हुआ। स्ट्राइक के ऊपर अब बल्लेबाज नईम। इस बार ऊँचा लगाया, फील्डर कोई तैनात नहीं, गेंद चली गई सीधे डीप मिड विकेट और लॉन्ग ऑन के खिलाड़ी को विभाजन करने के बाद चौका मिला यहाँ पर।
नईम को शिव अग्रवाल।
पंद्रह run, loss of four wicket, चार विकेट के नुकसान के ऊपर। पटकी हुई गेंद जरूर थी, इस बार पॉइंट के ऊपर खड़ी हो गई और क्रिस आहिर कोई गलती नहीं की वहाँ पर। जिस प्रकार से कैच लपकने के बाद सेलिब्रेशन किया क्रिस आहिर ने, अच्छा विकेट यहाँ पर। अब पाँच विकेट के नुकसान के ऊपर, यानी कि आधी टीम पवेलियन लौट चुकी है ठाकर रॉक्स प्रतीक इलेवन।
इस पीछे नए बल्लेबाज के रूप में शिवाहिर ठाकर रॉक्स प्रतीक इलेवन की ओर से शिवाहिर के लिए इनाम का अनाउंसमेंट किया जा रहा है सुफियान सुक्का की ओर से। रिवर्सिप में अगर सिक्सर लगाएँगे तो हर एक सिक्सर के ऊपर दो सौ एक रुपए का नकद पुरस्कार दिया जाएगा। शॉर्ट गेंद ज़रूर थी इस बार, पलटी स्ट्रोक खेलना चाहते थे, डाउन द लेग वाइड का इशारा अंपायर्स की ओर से। 16 रन, अतिरिक्त एक रन काउंट किया जाएगा। 16 रन स्कोर कार्ड के ऊपर ठाकर रॉक्स प्रतीक इलेवन का स्कोर जा पहुँचा है 16 रन पाँच विकेट के नुकसान के ऊपर। पारी का ये तीसरा ओवर चलता हुआ दूर वाले छोर से ध्रुव याग्निक। इस बार पूरी तरीके से बल्ले पर सजा नहीं पाए, गेंद चली गई सीधे शॉर्ट थर्डमैन के ऊपर, गेंद को फील किया जाए मनोज पवार की ओर से और थ्रो दिया जाए विकेट कीपर के ऊपर। तब तक एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुँचा है सत्रह रन पाँच विकेट के नुकसान के ऊपर। नफीदुली गेंदबाजी पारी के ये पहले तीन ओवर में जिस प्रकार से आगाज किया गया था गेंदबाजी के ऊपर जयदीप बारसोल इस बार ऊँचा लगाना चाहते थे वहाँ पर। दूसरा ओवर सज्जाद पठान की ओर से, अब तीसरा ओवर ध्रुव याग्निक गेंदबाजी के ऊपर। प्रेजेंस ऑफ़ माइंड के साथ वहाँ पर कप्तान कप्तानी करते हुए बीच मैदान के ऊपर। स्ट्राइक के ऊपर बल्लेबाज धर्मेश बख्शी। ऑफ़ स्टंप से गुजरती हुई गेंद इस बार जाने दिया, डॉट गेंद, बिंदी गेंद काउंट की जाएगी। तीन ओवर की समाप्ति के बाद स्कोर है सत्रह रन पाँच विकेट के नुकसान के ऊपर। जी के ऊपर अब हैट्रिक लेने वाले गेंदबाज के हाथों में गेंद थमाई है कप्तान ने पार्थ मोदी। काफी लंबा सनअप लेकर रोड एंड की ओर से स्ट्राइक के ऊपर है बल्लेबाज शिवाहिर। रिवर्सिप अगर स्ट्रोक खेलेंगे और हर एक सिक्सर के ऊपर सुफियान सुक्का की ओर से दो सौ एक रुपए का नकद पुरस्कार दिया जाएगा। फिलहाल टीम का स्कोर सत्रह रन पाँच विकेट के नुकसान के ऊपर।
गुडलैंड स्पॉट के ऊपर टप्पा खाने के बाद गेंद चली गई सीधे विकेट कीपर के दस्तानों में, कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं। डॉट गेंद, बिंदी गेंद काउंट की जाएगी। विशाल बामने कमेंट्री बॉक्स का संपर्क करेंगे जल्द से जल्द। फिलहाल पार्थ मोदी बॉलिंग लाइन के ऊपर दूर वाले छोर से इस बार ऊंचा लगाया डीप मिड विकेट के ऊपर से use and I maximum out of park. Shiv Ahir के बल्ले से लगने वाला ये पहला सिक्सर। इस बार ऊंचा लगाया लॉन्ग ऑन के ऊपर खिलाड़ी है सज्जाद पठान, अपर हैंड कैच लिया, विकेट का पतन होता हुआ पार्थ मोदी को मिलने वाली है सफलता और लगने वाला छठा झटका ठाकुर रॉक्स प्रतीक इलेवन को। सोलंकी को शामिल किया गया है। नफीदोली गेंदबाजी का प्रदर्शन देखने को मिल रहा है बीच मैदान के ऊपर। तेईस के ऊपर छठा विकेट गिरा ठाकर रॉक्स प्रतीक इलेवन का। इस पीछे पार्थ मोदी रोड एंड की ओर से काफी लंबा स्टंप लेकर पॉइंट के ऊपर इस बार स्ट्रोक को खेला था, वहां पर अच्छी फील्डिंग क्रिस आहिर की ओर से, कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं। डॉट गेंद काउंट की जाएगी। इस बीच रुका हुआ स्कोर ठाकर रॉक्स प्रतीक इलेवन का पारी के ये चौथे ओवर में तेईस रन स्कोर कार्ड के ऊपर।
पूरी तरीके से बल्ले पर सजा नहीं पाए, वहाँ पर शॉर्ट फाइन ले के ऊपर फील्डर तैनात, गेंद को फील किया जाए तीस मीटर के ऊपर। तब तक कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं, डॉट गेंद, बिंदी गेंद काउंट की जाएगी। इस बीच इस ओवर की अगली गेंद बल्लेबाज के लिए। खूबसूरत कैच इस बार, बहुत ही बेहतरीन कैच। पार्थ मोदी अपने ही बॉलर थ्रो में उतना आसान नहीं होता कैच लपकना, लेकिन जैसे ही वहाँ पर स्ट्रोक खेला बल्लेबाज ने, सही पोजीशन बनाई गई और विकेट का पतन होता हुआ इस बीच युवराज सोलंकी कैच आउट होकर पवेलियन की ओर बल्लेबाज।
ने बताया, लेकिन ये साथ निभा रहे हैं टूर्नामेंट के ऑर्गेनाइजर कमेटी। ये पहला टूर्नामेंट हुआ इसी मैदान के ऊपर। अगला टूर्नामेंट की तारीख है यानी कि आदिवासी प्रीमियर लीग चौथा सीजन है ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। हिनल गरासिया, दक्षेश, लालू पटेल एंड विशाल बामने की ओर से जिन जिन ऑनरों को उस टूर्नामेंट में हिस्सा लेना है या टीम अपनी प्रोवाइड करनी है तो इन आयोजकों का संपर्क करेंगे। दिसंबर तेईस, चौबीस, पच्चीस को इसी मैदान के ऊपर आदिवासी प्रीमियर लीग सीजन चौथा खेला जाएगा। फिलहाल गेंदबाजी के ऊपर जयदीप बारसोल। मुश्किलें बढ़ती हुई ठाकुर रॉक्स के लिए बहुत बड़ा लक्ष्य शाम के वक्त थोड़ा सा मुश्किल, नामुमकिन कुछ भी नहीं लेकिन मुश्किल जरूर है। लॉन्ग ऑफ के ऊपर खेला था, तेज तरार थ्रो सीधा सीओ अग्रवाल वहां पर मौजूद थे।
ठक्कर रॉक्स को अभी भी जीतने के लिए तेईस गेंदों में बासठ रन की ज़रूरत 62 run required in 23 ball. मुश्किल ज़रूर, लेकिन नामुमकिन कुछ भी नहीं। क्रिकेट अनिश्चितताओं का खेल है। अजीज बोडिया सर कहते हैं ना कि जहाँ तक आखिरी गेंद, आखिरी रन खत्म नहीं होता, क्रिकेट में कुछ कहा नहीं जाता। फ़िलहाल लेफ़्ट हैंड बल्लेबाज स्ट्राइक के ऊपर, धर्मेश पवार। पटकी हुई गेंद थी, शॉर्ट पुल शॉट खेलने का प्रयास था, लेकिन आधा अधूरा हिट विकेट हिट विकेट हो चुका है। विकेटे के ऊपर जागिरे, अपना संतुलन नहीं बना पाए। ये हुक शॉट खेलने का प्रयास था तो एक याद मुझे आई है, इंटरनेशनल मुकाबला चल रहा था, पुराने जमाने का मैच, तेंदुलकर सहवाग बल्लेबाजी के ऊपर से, सामने वाले छोड़ के ऊपर शोएब अख्तर गेंदबाजी के ऊपर थे। दो बाउंसर, तीन बाउंसर टेस्ट में हुक मार के दिखा, हुक मार के दिखा सहवाग को। सहवाग ने बताया वो नॉन स्ट्राइक के ऊपर तेरा बाप खड़ा है, वो मार के दिखाया था। जब अगला ओवर आया, तेंदुलकर को बाउंस फेंका, तेंदुलकर ने दो हुक शॉट लगाया और छक्का बटोरा था टेस्ट क्रिकेट में। तो ये इंडिया की काबिलियत है सर सचिन तेंदुलकर। तो ये हुक लगाना सबके बस की बात नहीं है, संतुलन बनाना पड़ता है। फ़िलहाल मैच की तरफ़ रुख करेंगे। 24 के ऊपर आठ विकेटें, ये टूर्नामेंट का लोएस्ट स्कोर की तरफ़ आगे बढ़ती हुई ठाकुर रॉक्स। हल्के हाथों से टाइप किया, सिंगल निकालने का प्रयास था, मना किया धर्मेश भाई ने। यस नो यस नो, जैसे ही वापस मौका मिला तो सिंगल चुराया। क्वार्टर सेंचुरी, 25 रन। धर्मेश पटेल फ़िलहाल पाँच गेंदों का सामना किया, तीन रन के ऊपर बल्लेबाजी कर रहे हैं। नजदीक लेकर जाने का प्रयास ज़रूर है। जयदीप बारसोल वो स्पेल फेंक रहे हैं जो वहाँ मैदान के ऊपर फेंका था, खरसद मैदान के ऊपर आयर प्रीमियर लीग में दो ओवर में दस रन देकर चार सफलता। डाउन द ग्राउंड खेला, मिड विकेट लॉन्ग ऑन के बीच में तीन सफलता अर्जित कर चुके हैं, चार रन देकर। सटीक यॉर्कर का प्रयास था, कलाई के साथ गेंद को मोड़ा, सिंगल के साथ स्ट्राइक रोटेट किए, जड़ में डालने का प्रयास है, स्टंप टू स्टंप गेंदबाजी। ओवर नंबर ही पांचवा चलता हुआ अपने कोटे का दूसरा और फेंक रहे हैं जयदीप बारसोल। आखिरी गेंद अभी भी बाकी है, पाँच रन देकर तीन सफलता। What a spell.
पटकी हुई गेंद थी, फील्डर था, लेकिन गेंद को भेजा बाउंड्री लाइन के बाहर छह रनों के लिए सर के ऊपर से कड़क भी धड़क सिक्सर। छक्के के साथ अपना स्पेल खत्म किया इस ओवर का। पाँच ओवर की समाप्ति, फ़िलहाल तैंतीस रन, आठ विकेट के नुकसान के ऊपर। दो ओवर में ग्यारह रन देकर तीन विकेट निकाली है जयदीप बारसोल ने। अभी भी अठारह गेंदों का खेल बाकी है जीतने के लिए 53 यानी कि तिरपन रनों की ज़रूरत। मुकाबला ज़रूर कहा जाएगा। प्रणव आहिर की बात की जाए तो 200 की स्ट्राइक रेट के साथ बल्लेबाजी। 47 चाहिए 16 गेंदों में, नज़दीक पहुँचाने का प्रयास है। और एक रिवर्स इस मर्तबा नाकामयाब, इसके बाद दो ओवर और बाकी है। ओवर नंबर ये छठा चलता हुआ। जितना नज़दीक पहुँच सकते हैं, नेट रन रेट माइनस में कब जाएगी? अगर जीतने की कोशिश करें तो जीता भी जा सकता है, ऐसा नहीं है। क्रिकेट में बहुत सारे उलटफेर हमने देखे हैं।
सामने खेला आधा अधूरा जयदीप बार्सल अमूमन कैच छोड़ते नहीं और विकेट नंबर नौवा और कमलेश नायक का बीच मैदान के ऊपर आगमन। सफलता निकाली जयदीप बारसोल ने दो ओवर में ग्यारह रन देकर तीन सफलता निकाली। चार ओवर के स्पेल में 26 रन आए और छह विकेटें गिरी है दोनों की गेंदबाजी की तुलना की जाए तो। और एक ओवर फेंका गया था यहाँ पर ध्रुव याग्निक ने सात रन देकर एक सफलता, पार्थ मोदी ने एक ओवर किया था छह रन देकर दो सफलता। तो ध्रुव याग्निक और पार्थ मोदी के एक एक ओवर बाकी है, जल्दी खत्म करने के मूड में है। जैसे ही मैच खत्म होगा फील्डिंग टीम के कप्तान सागर मोदी और नंद ठक्कर आप प्रस्थान कर लीजिए कमेटी बॉक्स की तरफ तुरंत टॉस के लिए। अपनी डगआउट से सलाह मशवरा करके आएंगे टॉस के बाद फील्डिंग है या बैटिंग, वो भी अपनी टीम के साथ खुलासा सुनिश्चित करके आइएगा ताकि वक्त न जाए। टॉस जीतने के बाद आपको गेंदबाजी करनी है या बल्लेबाजी। बल्ले का निचला हिस्सा लगा, पहला रन तेजी से लिया। पार्थ मोदी है क्या गेंदबाज? यस, सिंगल के साथ रन संख्या अब जा पहुंची है चालीस रन। ग्यारह गेंदे छियालीस चाहिए।
ऑफ़ स्टेक के ऊपर थोड़ा सा सफल करके कट शॉट का प्रयास कर रहे थे कमलेश नायक। तीन गेंदे खाता नहीं खुला है कमलेश नायक का। ये दुविधाएँ बड़ी है ऊपर के बल्लेबाज को जल्दी आउट किया, जिसकी वजह से दबाव रहा टक्कर रॉक्स के ऊपर। और दबाव को वो झेल नहीं पाए। सटीक टप्पे के ऊपर गेंदबाजी की जा रही है पार्थ मोदी की ओर से। अपने कोटे का दूसरा ओवर डाल रहे हैं। सात रन दिए हैं और दो सफलता अपने खाते में अर्जित की है। आखिरी जोड़ी मैदान के ऊपर पारी की नौ गेंदें बाकी है। हल्के हाथों से खेला सिंगल की चेष्टा, रन आउट और सेक्रीफाई वाला विकेट हो सकता था। आत्मसमर्पण वाला अगर विकेटों के ऊपर जा लगती तो गेंद। सागर मोदी कप्तान है, वो आएँगे जैसे ही मैच खत्म होगा। अगला मुकाबला जलाराम कृपा और एनजी बॉयज़। सिंगल फ़िलहाल ओवर की समाप्ति। छह गेंदे चवालीस रन चाहिए जीतने के लिए। बयालीस रन बने हैं, चवालीस रन और चाहिए। आखिरी छह गेंदे। ध्रुव याग्निक अपने गोटे का आखिरी और पारी का ये आखिरी छह गेंदे लेकर शाम का वक्त हो चुका है। अब सूरत दादा आहिस्ता आहिस्ता टाटा बाय बाय करके निकल जाएँगे। तो समय का भी लिहाज रखना ज़रूरी, कुल मिलाकर दो मैच ऑलरेडी बाकी है।
सटीक यॉर्कर का प्रयास था, पैर से रोकने का प्रयास ज़रूर किया था, लेकिन रन की कोई चेष्टा नहीं की है। लेग स्टंप की छोड़ती हुई गेंद थी, लेग स्टंप के ऊपर से गेंद डिलीवर की, सफल करके ऑफ़ स्टंप के ऊपर निकल गए थे डॉट बॉल। हवा में गेंद कैच की मांग किया, all out. Yes, Sagar Modi comedy का संपर्क करेंगे टॉस के लिए। जलाराम कृपा इलेवन के कप्तान जल्द से जल्द आएँगे टॉस के लिए और अपनी टीम से सलाह मशवरा करके आएँगे। टॉस के बाद तुरंत गेंदबाजी या बल्लेबाजी करनी है, वो भी आप सुनिश्चित कर लेंगे। एक बड़े मार्जिन से 43 तैयालीस रनों से इस मुकाबले को जीता, रनों के ऊपर ऑल आउट किया है। तो एक अच्छी गेंदबाजी देखने को मिली है, लाजवाब परफॉर्मेंस फ़िलहाल।